आज क्या बनेगा में आज हम बना रहे हैं omlette sandwich. ये फुल ऑफ प्रोटीन्स और fibre है। आपका स्वागत है। आइए बनाते हैं इस रेसिपी को। अगर आपको ये पसंद आए तो ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सबसे पहले हमने ले ली है गोभी, उसे बारीक बारीक काट लिया है। हरी प्याज ली है, कुछ लहसुन की कलियाँ लेंगे, उन्हें भी बारीक बारीक काट लेंगे। हरी मिर्च और प्याज को भी लंबे लच्छों में काट लिया है। मशरूम भी लिए हैं, मैंने बटन मशरूम लिए हैं, इनको भी काट लिया है। और एक बड़ा सा आलू लेकर के इसको भी जुलियंस में काट लिया है। वेजिटेबल्स की चॉइस आपकी अपनी है। आलू का जो ये ट्विस्ट है ये बहुत अच्छा लगता है। एक तरीके से हम इसको फ्रेंच फ्राइज़ की तरह से पकाएंगे। पहले मैंने आलू को पानी से धो करके उबलने के लिए रखा पानी में और फिर थोड़ा सा पकने के बाद यानी पार बॉइल्ड होते ही एक पैन में सिकने के लिए रख दिया है और थोड़ा सा नमक छिड़क करके इसको ज़रा चला लिया है। ये हमारी फ्रेंच फ्राइज़ तैयार हो रही हैं। अब हम लेंगे पाँच अंडे। अंडों के बीच में हमने डालने हैं दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर के, लगभग पचास ग्राम कॉर्नफ्लावर हो जाएगा। एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। अब लगभग हाफ कप पानी मैंने इसमें मिला करके अच्छे से बीट कर लिया है। ये हमारा सैंडविच को बनाने के लिए एक बेस तैयार हो गया है। और जो वेजिटेबल्स हैं वो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, लेकिन मेरे तरीके से यही वेजिटेबल्स ले करके बनाइए, बहुत अच्छी सी एक हेल्दी रेसिपी तैयार होगी। अब हमने अंडे के मिक्सचर में सब्जियां मिला दी हैं। पैन के अंदर थोड़ा सा लहसुन और हरी मिर्च को भुनने के लिए रखा है। शिमला मिर्च यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास है। यहाँ पर अगर मशरूम यूज़ नहीं करना चाहते तो छोड़ दीजिए। और आलू को एज it is कच्चा मत डालिएगा, क्योंकि इस रेसिपी में बाकी सब चीज़ें ज़्यादा देर के लिए नहीं पकेंगी, सिर्फ अंडा पकाने जितनी देर तक हम इसे पकाएंगे। पैन में थोड़ा सा तेल डाल दिया है, हरी मिर्च और लहसुन थोड़े भुन गए। उसके बाद हमने लगभग दो अंडे और काफ़ी सारी वेजिटेबल्स का ये जो मिक्सचर तैयार किया था ये डाल दिया है। अब इसका जो टेस्ट है उसको आप जितना चाहें उतना एनहांस कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसमें थोड़े से तले हुए आलू ऊपर से डाल दिए हैं और इसको ढक करके कुछ देर के लिए धीमी आंच पर पकने दूंगी। अब यहाँ पर इटालियन सीजनिंग ऐड कर रहे हैं, बहुत अच्छा सा एक टेस्ट आएगा। मेरे पास चिकन सलामी है तो मैं भी वो डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास चीज़ स्लाइसेस हैं तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं।
अब कुछ देर में हम इसको वापस पलट देंगे। इसको वापस से सीज़न कर रही हूँ काली मिर्च और नमक से। बहुत ही सावधानी से हमने इसे पलट लिया है। अब हम इसे दूसरी तरफ से सेकने से पहले पैन के अंदर चिकन सलामी को थोड़ा-थोड़ा सेक लेंगे और जो लिक्विड हमने तैयार किया था अंडे और कॉर्नफ्लावर वगैरह मिला करके, उस लिक्विड से इनको बाइंड करने की कोशिश करेंगे और फिर ऊपर से डाल देंगे अपना सैंडविच वाला जो ये omlette बन रहा है उसका दूसरी साइड का सरफेस जहाँ से ये पकाना है। बस अब थोड़ा सा चेक कर लेंगे, अगर नहीं पका है तो ढक कर के धीमी आंच पर तीन चार मिनट में दूसरी साइड से हो जाएगा और हम इसे पलट लेंगे। देखिए कितना बढ़िया करारा बना है। सेम ऐसे ही और सैंडविचेस बना करके तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर बाकी का मिक्सचर ले लिया है और अच्छे से मिक्स किया है क्योंकि कॉर्नफ्लावर नीचे सेटल हो जाता है। बाकी के बचे हुए वेजिटेबल्स मिला दिए हैं। सलामी को मैंने पहले से ही थोड़ा सा चार्ड कर लिया है। ये चॉइस है आपकी, चार करना चाहें तो कर सकते हैं। और मिक्सचर को फिर से स्प्रेड कर दिया है। अब इसके ऊपर आप मोज़रेला चीज़ या दूसरे चीज़ अगर आपको यूज़ करने हैं तो आप डाल सकते हैं। और पिज़्ज़ा सीजनिंग, पिज़्ज़ा सॉस या हरी चटनी, लाल चटनी या फिर आपके चॉइस की कोई भी मस्टर्ड सॉस वगैरह के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर थोड़ा सा मेयोनीज़ और chilli sauce, red chilli sauce डाल करके सर्व करूँगी। यहाँ पर ये देखने में बिल्कुल Subway sandwich जैसा लग रहा है क्योंकि मैंने इसको फोल्ड कर दिया है। अगर आपके पास पिकल हो, जो सॉल्टेड पिकल होते हैं, वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं एक लेयर, ये बहुत अच्छा लगता है। Subway sandwich की याद आने पर मैंने इस तरीके का ये omlette sandwich बनाया है। आपको अगर ये रेसिपी पसंद आ रही है तो ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही जल्दी बनता है ये और बहुत ही फिलिंग है। ब्रेकफास्ट के लिए अच्छा ऑप्शन है। इसमें क्योंकि बहुत सारा प्रोटीन है, एग्स हमने यूज़ किए हुए हैं और बहुत सारी वेजिटेबल्स भी हैं, तो काफ़ी अच्छा fibre भी है। तो ये आपको पेट में ऐसा लगेगा कि काफ़ी फुल हो गया है एक ही सैंडविच खाने से और ये काफ़ी देर तक आपको एनर्जी प्रोवाइड कर सकता है। जो डाइटिंग कर रहे हैं वो भी इसको ले सकते हैं क्योंकि हमने इसमें कोई भी डीप फ्राइंग वगैरह नहीं की है, इसमें प्रोटीन अच्छा है। तो ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे मेरी आपको रेसिपीज़ मिलती रहे। अपना बहुत अच्छे से ख्याल।